Hello student, this is Shamshad here. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं सिस्को का VIRTUAL INTERNSHIP PROGRAM 2022, जिसका मैसेज आपको पहले ही ग्रुप में रोटेट किया जा चुका है कि एक internship प्रोग्राम होने जा रहा है आप सभी कॉलेज स्टूडेंट के लिए, आइदर आप डिप्लोमा में के स्टूडेंट हो या इंजीनियरिंग कॉलेज के स्टूडेंट हैं, सभी के लिए ये internship प्रोग्राम क्या है, फ्री है। और ये internship प्रोग्राम टोटल कितने ड्यूरेशन का है, तो टोटल दो मंथ के ड्यूरेशन का ये internship प्रोग्राम है, जिसमें क्या है, ये फिजिकल internship नहीं है बल्कि वर्चुअल internship है। मतलब आपको ये internship प्रोग्राम जो करना है वो ऑनलाइन ही करना है। आपको पहले एक कोर्स, इस, इस internship प्रोग्राम को टोटल तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, जिसमें फर्स्ट पार्ट में आपको एक कोर्स कराया जाएगा सिस्को की तरफ से, नेटवर्किंग का वो कोर्स हो सकता है, मे बी आपको आईओटी से रिलेटेड हो सकता है, मे बी आपको क्या है साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड हो सकता है। तो ये कोर्स करने के बाद आप क्या करेंगे, उसका सर्टिफिकेट पहले अपने इंस्ट्रक्टर को सबमिट करेंगे। इंस्ट्रक्टर को आपको, इंस्ट्रक्टर की आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया है। तब इंस्ट्रक्टर आपको क्या करेंगे, एक असाइनमेंट आपको ज्वाइंट असाइनमेंट दिया जाएगा, जिसमें दो तीन स्टूडेंट मिलकर पार्टिसिपेट करके एक असाइनमेंट को कंप्लीट करेंगे। और असाइनमेंट कंप्लीट होने के बाद फाइनल एक क्या होगा, फाइनली आपका एक क्विज़ होगा। उस, उस क्विज़ को जब आप कंप्लीट करेंगे, यानी क्विज़ जो होगा वो इंडिविजुअल होगा, क्विज़ आप, क्विज़ में आपका परफॉर्मेंस देखा जाएगा कि आपने कैसे कंप्लीट किया, किस तरह से आपने टोटल कोर्स को कंप्लीट किया, कैसा आपका परफॉर्मेंस है। उसके बेसिस पे आपको एक फाइनल सर्टिफिकेट मिलेगा जिसका नाम होगा internship certificate. Okay, virtual internship certificate होगा वो। और वो कितने ड्यूरेशन का होगा, दो मंथ का होगा। ये internship प्रोग्राम कौन लॉन्च कर, कर रहा है, तो ये internship प्रोग्राम जो लॉन्च किया जा रहा है वो, वो ज्वाइंट वेंचर है, यानी दो तीन ऑर्गेनाइजेशन मिलके इस प्रोग्राम को लॉन्च किए, जिसमें सबसे पहले आपका सिस्को की कंपनी है, जो सिस्को की तरफ से ज्वाइंट वेंचर किसके साथ किया गया, ए आई सी टी एंड नैसकॉम। तीन ऑर्गेनाइजेशन है, तीनों ने मिलकर इसको क्या किया है, कंबाइंड रूप से इसको लॉन्च किया है, ताकि इससे स्टूडेंट जो है घर बैठे बैठे मैक्सिमम बेनिफिट गेन कर सकें, यानी उन्हें कहीं फिजिकली internship प्रोग्राम करने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि वो वर्चुअल internship करके अपना बहुत सारा नॉलेज जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो गेन कर सकें। आप लोगों को पता है जैसा कि internship प्रोग्राम जो स्टूडेंट नहीं जान रहे हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा ये आइडिया, बेसिक आइडिया दे देता हूँ कि internship प्रोग्राम होता क्या है। तो internship प्रोग्राम ये होता है कि सिंपल आप जब जॉब में जाते हैं तो जो वहाँ जॉब में आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस दिया जाता है, प्रैक्टिकली जो सिखाया जाता है, उस प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस को गेन करने के लिए स्टूडेंट को अपने एजुकेशन टाइम में, यानी कि जब स्टूडेंट फाइनल सेमेस्टर में होते हैं या थर्ड सेमेस्टर में होते हैं, डिप्लोमा के जनरली फिफ्थ सेमेस्टर में internship करते हैं और आजकल थर्ड सेमेस्टर में भी आ गया है, ठीक है, internship करने के लिए। वैसे इंजीनियरिंग में भी यह क्या होता है, अलग अलग सेमेस्टर में internship करने के लिए कहा जाता है। तो internship प्रोग्राम जो स्टूडेंट कंप्लीट करते हैं उनको जनरली क्या कहा जाता है कि आप अपने ब्रांच से रिलेटेड किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाके एक महीने का ट्रेनिंग लीजिए, यानी मिनिमम एक मंथ का ट्रेनिंग प्रोग्राम कहा जाता है internship में। तो एक महीने का ट्रेनिंग, जैसे आप मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट के हैं, तो आपको कहा कि आप अपने ब्रांच से रिलेटेड कंपनी में जाइए और वहाँ एक महीने की मंथ की ट्रेनिंग लीजिए। जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं तो सपोज आप बी एस एन एल में गए और बी एस एन एल में जाने के बाद एक मंथ का वहाँ ट्रेनिंग प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किए।
और वो ट्रेनिंग प्रोग्राम क्या कहलाएगा, internship कहलाएगा। उसमें आप क्या सीखेंगे कि पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम जो फिजिकली वर्क कर रहा है आपके सोसाइटी में, जैसे आप लोग फ़ोन पे बात करते हैं कहीं, तो ये कम्युनिकेशन कैसे होता है, मतलब ट्रांसमीटर से जो आपका सिग्नल ट्रांसमिट होता है वो रिसीवर तक कैसे पहुंचता है, लास्ट मतलब बीच में क्या क्या प्रोसेस होता है, यानी उसके अंदर एनकोडिंग होता है, फिर उसके बाद डिकोडिंग होता है, फिर उसके बाद उसको एम्पलीफिकेशन किया जाता है, सिग्नल जब वीक होता है तो उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड किया जाता है, और सारा प्रोसेस मतलब डिटेल में हम लोग क्या करते हैं वहाँ पर स्टडी करते हैं कि कैसे कैसे ये सारा प्रोसेस कंप्लीट होता है। उसके अलावा इसमें कौन-कौन सा डिवाइस काम करता है, कौन-कौन क्या किस कौन से डिवाइस का क्या काम है, सब कुछ। तो यानी जो प्रैक्टिकली जो लोग काम करते हैं जॉब के बाद, सॉरी जो लोग प्रैक्टिकली मतलब जॉब ज्वाइन करने के बाद काम करते हैं, वो काम आपको in the in the term of मतलब एजुकेशन, मतलब जब आप पढ़ रहे हैं, आपका जब क्वालिफिकेशन इन एजुकेशन चल रहा है, आपका कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ, तो उस ड्यूरेशन में आपको ये पूरा एक्सपीरियंस दिया जाता है, ठीक है, ताकि आप जब यहाँ से पढ़ के कंप्लीट करके अपने कोर्स को निकलें तो वहाँ आपको प्रैक्टिकल इन्वायरमेंट में अपने आप को एडजस्ट करने में ज़्यादा टाइम ना लगे और आपको पहले से सब कुछ समझा हुआ हो, ठीक है। तो इसीलिए इस internship का मेन मोटिव यही होता है। तो वो internship जो होता है वो फिजिकल होता है, मतलब आप वहाँ जाते हैं कंपनी में, देखते हैं और करते हैं। लेकिन यहाँ जो internship प्रोग्राम कराया जा रहा है वो फिजिकली नहीं है, बल्कि क्या है, ये वर्चुअली है। मतलब आप बैठ के अपने कंप्यूटर से सारा प्रोग्राम को कंप्लीट करेंगे, जो जो कोर्स आपको करने के लिए कहा जाएगा वो कोर्स कंप्लीट करेंगे, जो जो एग्ज़ाम देने के लिए कहा जाएगा वो एग्ज़ाम देंगे, और फाइनली जब आप सारे एग्ज़ाम में क्वालिफाई कर जाएंगे तब आपको internship सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ओके, जिसका वैल्यू आपको बाद में समझ में आएगा जब आप पास आउट हो जाएंगे और जाएंगे जॉब के लिए apply करेंगे, तब वहाँ पे आप ये शो करेंगे कि मैंने दो मंथ का VIRTUAL INTERNSHIP PROGRAM किया जिसका सर्टिफिकेट ये है, मैंने इस तरह से परफॉर्मेंस किया था, और वहाँ ये लोग, वहाँ जो जॉब में जो इंटरव्यूअर होते हैं वो इसको कंसिडर करते हैं, ओके। तो ये आपके लिए हर तरह से बेनिफिट के लिए, मतलब हर तरह से आपको बेनिफिट देगा। तो चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम लोगों को इसको apply करना है और क्या-क्या करना है इसके अंदर। तो सबसे पहले क्या है कि आपको जो बताया गया उसमें आपको एक मैसेज किया गया होगा, इस तरह का एक मैसेज किया होगा ग्रुप में, जिसमें लिखा हुआ होगा ये रजिस्ट्रेशन लिंक है, इसमें जाकर रजिस्टर करना है, अपना सारा डिटेल डालना है, डिटेल डालने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करना है, कंप्लीट होने के बाद फिर ए आई सी टी के पोर्टल पर जाना है, वहाँ पर जाके अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालना है और उसको डालने के बाद बाकी का प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले क्या करना है, ऊपर में रजिस्ट्रेशन लिंक दिया हुआ है, इस रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्या करना है, इसको ओपन करना है, जो भी ब्राउजर आपके पास है उससे ओपन कर लेंगे। जब ये ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे इस तरह का खुल जाएगा। यहाँ खुलने के बाद क्या करेंगे, यहाँ देखेंगे नीचे आएंगे तो यहाँ यूनिवर्सिटी, कॉलेज, ये सब ये सारा चीज़ पूछा जा रहा है। तो आपका कॉलेज पहले से, आप अगर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में है वो तो A I C T by default है, लेकिन अगर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में है तो आप अपने कॉलेज का पता कर लेंगे कि ए आई सी टी अप्रूव है कि नहीं। तो अभी हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे कि A I C T affiliated organisation की बात कर रहे हैं, ओके। तो हम लोग जाएंगे यूनिवर्सिटी, कॉलेज, इंस्टीट्यूट नेम। तो आपका यहाँ पे आप अपने कॉलेज का नाम सर्च करेंगे। तो कॉलेज का नाम, जैसे हमारे कॉलेज का नाम है बदिउज़्ज़मा खान पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे B A double D, okay. जो आपके कॉलेज का नाम है उसका स्पेलिंग डालिएगा, यहाँ पे अपने सर्च होकर आ जाएगा। जैसे ही मैंने डाला तो देखिए यहाँ आ गया बदिउज़्ज़मा खान पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट। हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप सेलेक्ट कीजिएगा ये सारा इन्फॉर्मेशन क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा, आपको कुछ भरने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ आई कन्फर्म पे एक चेक बॉक्स है, यहाँ पे आई कन्फर्म पे एक चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद नीचे जाना है, उसके बाद अपना डिटेल भरना शुरू करना है। तो सबसे पहले आप अपना नाम भरेंगे, तो मैं यहाँ पे नाम भर देता हूँ। एक मैं डेमो ये फॉर्म बना रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको, आपको डेमो बता रहा हूँ इसलिए ताकि आप अपने हिसाब से इसको भर सकें। तो चलिए मैं भर देता हूँ, मैं नाम भर देता हूँ M D, okay Shamshad suppose, okay last name जो आपको दिल करे वहाँ पे डाल सकते हैं। ओके, कॉन्टैक्ट नंबर जो आपका है वो डाल सकते हैं यहाँ पे। एक सेकेंड, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे डाल लीजिए अपना, जो भी आपका कॉन्टैक्ट नंबर है। ओके, स्टूडेंट आईडी में आप क्या डालेंगे, इनरोलमेंट नंबर स्टूडेंट आईडी बोल रहा है, तो स्टूडेंट आईडी में आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। ओके, रजिस्ट्रेशन नंबर तो आपको पता होगा अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, आप लोगों को देखिएगा कॉलेज का हर एक का रजिस्ट्रेशन नंबर होता है कुछ इस तरह से दस डिजिट का। तो मैंने ये ऐसे ही एक रैंडमली रजिस्ट्रेशन नंबर उठाया है, यहाँ फिल कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ सके। ओके, तो यहाँ क्या करेंगे हम लोग, इसको रजिस्ट्रेशन नंबर भर देंगे। ईमेल आईडी मैं किसी का भी एक ईमेल आईडी उठा लेता हूँ और ईमेल आईडी एक डाल देता हूँ और फिलहाल के लिए चेक करने के लिए, बाद में फिर इसको मैं सही कर दूंगा। ओके, आप यहाँ पासवर्ड डालेंगे, पासवर्ड मैं डाल देता हूँ B K P I, okay at the rate, suppose मैं ऐसे ही जनरल, मतलब आप कुछ भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से। या ये ध्यान रखिएगा कि अपर केस होना चाहिए, लोअर केस होना चाहिए, साथ में लेटर होना चाहिए और साथ में आपका अल्फ़ाबेट होना चाहिए, यानी आपका नंबर होना चाहिए तो साथ में अल्फ़ाबेट भी होना चाहिए, नंबर के साथ साथ अल्फ़ा न्यूमेरिक होना चाहिए, साथ में एक स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। तो अभी हम लोग क्या डाला है, अभी हम लोग डाला है सिंपल बी कैपिटल है, B K P I at the rate one two three something ये करके डाल दिया। Okay, what is your pet name, तो आप अपना जो भी इसमें सेलेक्ट करना चाहते हैं, पेट नेम का मतलब तो घर का नाम, आप स्कूल का नाम जो सेलेक्ट करना चाहते हैं, मैं स्कूल नेम सेलेक्ट कर देता हूँ। ओके, और आंसर में डाल देता हूँ मैं B K P I. Okay, आगे चलता हूँ। जेंडर, जेंडर में आप जो भी हैं मेल फीमेल यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी, कैटेगरी में आप जिस कैटेगरी में बिलोंग्स करते हैं, जनरल में, एससी में, एसटी में, ओबीसी में, जो सेलेक्ट करना है कर लेंगे। उसके बाद लास्ट पास्ट कोर्स, आप कौन सा कोर्स लास्ट कंप्लीट किए हैं, टेंथ कंप्लीट किए हैं, ट्वेल्थ कंप्लीट किए, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन। तो आप अगर डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं तो आप या तो ट्वेल्थ कंप्लीट करके आए हैं या टेंथ कंप्लीट करके आए हैं। तो आप अगर टेंथ कंप्लीट किए हैं टेंथ सेलेक्ट करेंगे, ट्वेल्थ कंप्लीट किए हैं ट्वेल्थ सेलेक्ट करेंगे। और अगर आप इंजीनियरिंग में हैं तो डिप्लोमा कंप्लीट करके आए हैं या फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट करके आए हैं या फिर ट्वेल्थ कंप्लीट किए हैं, वो सिलेक्ट करेंगे अकॉर्डिंगली। तो यहाँ क्या करेंगे हम लोग अभी सेलेक्ट कर रहे हैं कि ट्वेल्थ कंप्लीट करके यहाँ डिप्लोमा में एडमिशन लिया गया है। और उसके बाद क्या है, academic percentage, please do not include percentage sign, मतलब आपने ट्वेल्थ में कितना परसेंटेज गेन किया। तो आप सपोज डाल देते हैं कि मैंने परसेंटेज गेन किया एट्टी, लेकिन परसेंटेज साइन नहीं डालना है। ओके, सिर्फ आपको क्या डालना है, नंबर डालना है। और उसके बाद यहाँ पे कैप्चा जो है I am not robot, इस पर क्या है, इस, इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये इस तरह साइन हो जाएगा। उसके बाद आपको रजिस्टर कर देना है। रजिस्टर पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक रजिस्ट्रेशन लिंक जो है, गुड जॉब, ओके, एक रजिस्ट्रेशन लिंक जो है आपके ईमेल पर जाएगा। और वो ईमेल पे आप जब क्लिक कीजिएगा तो वहाँ पे आपका ईमेल तो आपको पता है और पासवर्ड जो आपने सेट किया था उसके बाद आप लॉगिन करेंगे। तो पहले हम लोग चलते हैं ईमेल की तरफ कि ईमेल आया है कि नहीं आया है कोई। तो देखेंगे कि ईमेल आया है, अगर ईमेल आया है तो ठीक है, नहीं आया तो हम लोग यहाँ से जो हम लोग ईमेल आईडी और पासवर्ड डाले हैं वहाँ से इसको एक्टिवेट कर लेंगे। तो देखते हैं एक सेकेंड, मेल चेक कर लिए, ये देखिए एक्टिवेशन लिंक आ गया यहाँ पे, अकाउंट एक्टिवेशन लिंक, इस पर क्लिक करेंगे। ओके, क्लिक करने के बाद अब जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, आपका अकाउंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अगर ये मेल नहीं आया तो फिर से आप चेक कर लीजिएगा, अकाउंट में आपके हर जो आप ईमेल आईडी डालेंगे वहाँ पे ये क्या जाएगा, एक एक्टिवेशन लिंक इस तरह का जाएगा और जहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो ये लिखेगा your account has been activated, please log in. तो लॉगिन करने पे जाएंगे तो लॉगिन करने पे यहीं पे आ जाएगा फिर से। यहाँ पे क्या डालेंगे, आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड डालेंगे। तो ईमेल आईडी क्या डालेंगे, तो ईमेल आईडी जो आपने डाला है वो डाल देंगे, तो मैंने इसको यूज़ किया था। और पासवर्ड क्या डालेंगे, पासवर्ड डाला है जो वो डाल देंगे। ओके, ये, और फिर हम लोग लॉगिन करेंगे। सपोज़ आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड डालते हैं और भूल जाते हैं तो वहाँ रीसेट करने का ऑप्शन भी है। अभी फिलहाल मैं इसको हटा लेता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ आ गया। अब क्या है, अब यहाँ पे आपको कह रहा है कि फ़ोटो अपलोड करने के लिए अपलोड डिफरेंट फोटो, ठीक है। और उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल यहाँ फिल करने के लिए कह रहा है, ट्रेड उसके बारे में सारा डिटेल। तो हम लोग यहाँ देखते हैं क्या क्या फिल है और क्या क्या नहीं फिल है, जो जो ज़रूरत होगा वो हम लोग फिल करते जाएंगे अकॉर्डिंगली। तो यहाँ पे अबाउट your self अपने बारे में लिखना है, तो आप यहाँ पे अपना इंट्रोडक्शन जो भी है, आपने क्या कंप्लीट किया है, क्या आपका नाम है, ठीक है, पहले अपना नेम बढ़िएगा, जैसे इंट्रोडक्शन होता है वैसे ही आप छोटा सा अबाउट your self जो भी डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। स्कूल नेम, यहाँ पे टेंथ का स्कूल का डिटेल डालना है कि टेंथ का स्कूल में कितना नंबर है, परसेंटेज कितना है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है आपका, ट्वेल्थ का डिटेल डालिएगा, ट्वेल्थ में आपका क्या क्या है, परसेंटेज क्या क्या है, ठीक है। हाईएस्ट डिग्री, तो हाईएस्ट डिग्री यहाँ क्लिक कीजिएगा तो यहाँ देखिए हाईएस्ट डिग्री में यहाँ क्या क्या है आपका, डिप्लोमा है, ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन। आप बोलिएगा सर हाईएस्ट डिग्री तो हम लोग डिप्लोमा कर ही रहे हैं अभी फिलहाल, तो हमारे पास हाईएस्ट डिग्री तो ट्वेल्थ, उससे ज़्यादा तो है नहीं, तो आप यहाँ पे डिप्लोमा सेलेक्ट करेंगे। ओके, आप यहाँ क्या सेलेक्ट करेंगे, डिप्लोमा। डिप्लोमा में क्या, डिप्लोमा में कोर्स देखना होगा कि कौन सा डिप्लोमा में कोर्स करना है, जो अभी आप परसुइंग कर रहे हैं वो डाल सकते हैं, ठीक है। डिप्लोमा में क्या क्या है तो वो इसमें डालेंगे डिटेल में, ठीक है। डालने के बाद यहाँ बढ़ेंगे, डिप्लोमा का स्ट्रीम ब्रांच कौन सा आपका, कंप्लीशन स्टेटस क्या है, तो परसुइंग अभी अब कंप्लीट नहीं हुआ है, यहाँ पे डालेंगे कोर्स कंप्लीट ऑनगोइंग, तो ऑनगोइंग डालेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, डेट ऑफ डिप्लोमा डालेंगे, मतलब कब कंप्लीट होने जा रहा है, डेट ऑफ रिजल्ट, परसेंटेज, ये सारा चीज़ भरेंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, फाइनली प्रेफर्ड लोकेशन कहाँ पे है, ठीक है, सेकंड लोकेशन, थर्ड लोकेशन, जो जो आपका लोकेशन आप जानना मतलब ये करना चाहते हैं कि internship के लिए, वो सारा डिटेल यहाँ पे भरेंगे और उसके बाद सेव कर देंगे इसको, ठीक है। सेव करने के बाद ऊपर में क्या है, अपलोड ए फोटो पिक्चर, तो यहाँ पे क्या है, आपको अपना पिक्चर अपलोड करने के लिए है, तो यहाँ पे चूज़ फाइल कीजिएगा, चूज़ फाइल कीजिएगा तो ये ओपन हो जाएगा इस तरह से, जहाँ पे आपका फाइल होगा उसको चूज़ कीजिएगा और अपलोड कर दीजिएगा। फाइनली जब ये सारा डिटेल आपका भरा जाएगा, देखिए यहाँ क्या है, सारा डिटेल भरने के बाद आपको कंप्लीट होने के बाद यहाँ सेव कर दीजिएगा। सेव करने के बाद आपको एक प्रो एक पेज खुलेगा, कंप्लीट पेज। वो पेज मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा पेज खुलेगा। वो पेज जब ओपन हो जाएगा तो आपका फॉर्म कंप्लीट अप्लाई हो गया, इसका मतलब। ओके, हम्म, ये ओके वेट, एक पेज ओपन होगा, वो पेज दिख नहीं रहा, उसमें लिखा रहेगा कि have you applied for internship और नॉट. तो उसमें रहेगा कि अगर आपने अप्लाइड कर दिया तो वहाँ लिखा रहेगा अप्लाइड। ओके, तो फाइनल सबमिशन वहाँ होगा। मैं ये पूरा कंप्लीट करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि पूरा कंप्लीट करने जाऊँगा तो बहुत सारा डिटेल भरना पड़ेगा मुझे, और वो सारा डिटेल आपका ही होना चाहिए क्योंकि मैं पूरा भर दूंगा तो एक क्या हो जाएगा, ब्लैंक आईडी क्रिएट हो जाएगा, जो मैं नहीं चाहता कि ब्लैंक आईडी क्रिएट हो। तो मैं ये आपको डेमो करके मैंने दिखा दिया, वो बेसिक वहाँ पे होगा। वो मैं फॉर्म खोलना चाहूँ, देखिए ये हाईएस्ट क्वालिफिकेशन वाला इस तरह से है, तो मैंने बता दिया आपको डिप्लोमा भरना है। उसके अलावा आपको ऊपर में मैंने बताया था कि एक ब्लैंक फॉर्म खुलेगा, लेकिन वो ब्लैंक फॉर्म दिख नहीं रहा मुझे। अगर दिख जाता है तो मैं वो भी आपको दिखा देता कि हाँ इस तरह का ब्लैंक फॉर्म खुलेगा। एक सेकेंड वेट, अगर मिल जाता है तो ठीक है, नहीं तो हम्म, कहीं ना कहीं पे था, मैंने देखा था कि वो ब्लैंक फॉर्म आपको दिखाना है, तो उस ब्लैंक फॉर्म में दिखाया रहेगा कि आपने अप्लाई किया कि नहीं किया। ओके, तो चलिए आप लोग कंप्लीट कीजिएगा, उसके बाद आपको वो फॉर्म खुद सामने दिख जाएगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। बहुत ही छोटा सा प्रोसेस है, सिंपल सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा जब आप कंप्लीट, तो कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के बाद आपको क्या करना है, आपको वेट करना है कि आपके इंस्ट्रक्टर क्या करेंगे, एक प्रोग्राम इनिशिएट करेंगे, मतलब एक प्रोग्राम लॉन्च करेंगे, कोई ना कोई एक ट्रेन मतलब कोर्स लॉन्च करेंगे। जैसे आपको हो सकता है आईओटी के ऊपर कोर्स लॉन्च हो, या फिर हो सकता है साइबर सिक्योरिटी के ऊपर लॉन्च हो, या फिर हो सकता है नेटवर्किंग एसेंशियल के ऊपर लॉन्च हो। जो कोर्स प्रोग्राम लॉन्च होगा वो एक मई से होगा, ठीक है। और उस प्रोग्राम में आपको क्या करना पड़ेगा, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उस प्रोग्राम में, और उस प्रोग्राम में आपको रजिस्ट्रेशन के बाद क्या होगा, आपको उस कोर्स को कंप्लीट करना पड़ेगा और अच्छे से कंप्लीट करना पड़ेगा ताकि आपका मार्क्स अच्छा आ सके। जब आपका मार्क्स अच्छा आएगा तब आपको आगे नेक्स्ट स्टेप के लिए प्रोसेस करना होगा। अगर आप पहले ही स्टेप में गड़बड़ कर देंगे और क्वालिफाई नहीं करेंगे तो आप फाइनल स्टेप तक नहीं जा सकेंगे। मैंने जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि तीन प्रोसेस है। पहला कोर्स कंप्लीशन है, जो बेसिक कोर्स स्टार्ट होगा एक कोर्स, उसको पंद्रह दिन के अंदर आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद सेकंड प्रोसेस क्या है, आपको एक असाइनमेंट दिया जाएगा, उस असाइनमेंट को कंप्लीट करना है। और थर्ड प्रोसेस क्या है, आपको फाइनली थर्ड प्रोसेस में एक क्विज दिया जाएगा, उसको क्विज को क्या करना है, आंसर करना है और उसमें मार्क्स गेन करना है। तो फाइनल इन तीनों को मिला के एकुमुलेशन के बाद आपको क्या दिया जाएगा, आप क्वालिफाई किए कि नहीं internship के लिए। अगर आप internship के लिए क्वालिफाई कर गए हैं तो आपको internship का सर्टिफिकेट मिलेगा, और अगर आप क्वालिफाई नहीं किए तो आपको नहीं भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये कोशिश कीजिए कि आप इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करें और अपना कंप्लीट सर्टिफिकेट ज़रूर लें, ओके, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगना है, इसलिए आपके लिए हर तरह से ये बेनिफिशियल है। Okay, thank you so much. I hope आपको समझ में आ गया होगा। We will discuss next time, okay.